हेलो दोस्तों, मौसम समाचार में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ भाइयों, आज हम बात करेंगे बीसलपुर बांध की। जी हाँ भाइयों, बीसलपुर बांध में पानी की आवक बहुत ही धीमी हो रही है। बांध अभी दो पॉइंट इकसठ आर मीटर खाली है। जी हाँ भाइयों, 2020 के ताज़ा हालात की बात करें तो इस साल अजमेर, भीलवाड़ा, राजसमंद और चित्तौड़ में बारिश बहुत ही कम हुई है। इसके चलते बीसलपुर बांध में पानी की आवक काफ़ी धीमी है। पिछले साल अगस्त में तेज बारिश थी, नतीजन बांध के गेट खोलने पड़ गए थे अगस्त में ही। दूसरी ओर इस बार बांध अभी तक दो पॉइंट इकसठ आर मीटर खाली है। बांध की कुल भराव क्षमता तीन सौ पंद्रह पॉइंट पचास आर मीटर है। बांध के जल ग्रहण क्षेत्र में धीमी बरसात का दौर जारी है। इससे पानी की आवक बहुत ही सामान्य से कम हो रही है। आपको बताना चाहते हैं, बारह घंटे मात्र एक सेंटीमीटर पानी की आवक पिछले दिनों में हुई है। बात करें बांध कंट्रोल रूम के अनुसार बीसलपुर बांध में बुधवार को बारह घंटे में मात्र एक सेंटीमीटर पानी की आवक दर्ज की गई। वहीं बांध से पेयजल के लिए प्रतिदिन आपूर्ति जारी है। ऐसे में रोटेशन में जलस्तर बना हुआ है। बुधवार सुबह बांध का जलस्तर तीन सौ बारह पॉइंट अट्ठासी आर मीटर था, जो पूरे दिन में एक सेंटीमीटर पानी की आवक के साथ तीन सौ बारह पॉइंट नवासी आर मीटर तक पहुंच गया है। बीसलपुर बांध के जलग्रहण क्षेत्र में गोटा बांध की चादर चलने के बाद भी पानी की आवक में इजाफा नहीं हुआ है। जलग्रहण क्षेत्र से जुड़ी डाई और खारी नदी में भी पानी की आवक शुरू नहीं हुई है, बल्कि बनास नदी से पानी की आवक बिल्कुल धीमी बनी हुई है। आपको बताना चाहते हैं, तीन दिन से एक पॉइंट बीस मीटर पर ही गेज चल रहा है बनास नदी का। बनास नदी के त्रिवेणी पर पिछले तीन दिन से एक पॉइंट बीस मीटर का गेज बनकर पानी की आवक बनी हुई थी, जो बुधवार को घटकर एक पॉइंट पंद्रह मीटर रह गई है। जी हाँ भाइयों, बीसलपुर बांध के जलग्रहण क्षेत्र में भीलवाड़ा में पच्चीस एम एम, साथ ही टोंक में पच्चीस एम एम, चित्तौड़गढ़, देवली, मोतीसागर और बीसलपुर बांध पर बुधवार को बारिश नहीं हुई है। तो भाइयों, इसके चलते हुए बांध पर पानी की आवक बिल्कुल धीरे बनी हुई है और अभी तक जी हाँ भाइयों दो पॉइंट इकसठ आर एल मीटर बांध बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है, यानी कि अभी तक बांध पूरा पचपन परसेंट ही भरा हुआ है। वहीं भाइयों, पिछले साल अगस्त में बांध के गेट खोल दिए गए थे और बांध बिल्कुल पूरा भर चुका था, लेकिन इस बार अभी तक उम्मीद बिल्कुल कम जताई जा रही है। आगे आने वाले दिनों में क्या होता है उसकी ताज़ा रिपोर्ट हम हमारे चैनल पर आपको देते रहेंगे, क्या बांध भरता है और किस प्रकार बारिश होती है। तो भाइयों, हमारे चैनल से जुड़ जाना, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबाकर, साथ ही वीडियो को शेयर जरूर कर देना अपने यार दोस्तों के पास, ताकि उसको भी बीसलपुर की ताज़ा रिपोर्ट पहुंच जाए। तो भाई ये वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।